कि नमश्कार मेहुद अईश्री के क्यार नियूस में आपका स्वाकेते बढ़ते हैं खबरों के और थाना बेलबाग में एमेच हॉस्पिटल से सुचना मिली थी कि मेगा चौधरी उम्रे अच्थाइस वर्स निवासी भांतलेया चौधरी महला बेलबाग को अपने घर पर जहरीली वस्तु का सेवन करने से अलाज हे तू पति कौशिक चौधरी द्वारा भरतिक कराया था अलाज के दौरान मेगा चौधरी की मृत्ति हो गए थी सुचना पर पंच्रामा कारवाही कर्शब को पीम ही तु भीचवाते हुए मर्ग कायम कर जाच मलिया गया मर्ग जाच के दौरान मृतिका मेगा चौधरी की माता-पिता यूं साक्षियों के कथे लिए कोशिक चौधरी द्वारा मेगा चौधरी को जहर पिलाया गया तता कोशिक चौधरी ने अपने पिता शुकदेव चौधरी के साथ प्लाया चाना एभं अपने पिता सुकदेव चौधरी के साथ मिलकर पत्नी के साथ मारपीट कर चोट पहुचाना तथा साक्षित छुपाने की नियाद से मेगा चौधरी को जान से मानने के लिए उचित समय में इलाच ना करा कर मृत्यू कर देना पाई जाने पर आरूपी पतिवं ससूर के विरुद विधन धाराव के त खाना बेलबाग में दुराचार का प्रकरंड कायम करते हुए भाई रोही चौधरी को गिरफतार कर जिल भेच दिया क्या था आरूपी कौशिक चौधरी शक करने लगा कि उसकी पत्नी के उसे छोटे भाई से पहले से संबंद चले आ रही है कौशिक चौधरी और कौशिक दवाई की छे शिशिया एवं गन्य का जूस खरीदा तथा बरगी टैम की जंगल में ले जाकर गन्य की जूस में कितना शक दवाई मिलाकर पिला दी एवं रातरी में पत्नी को लेकर घर लोटाया तथा घर पर मार्पिट करता रहा दो दिन तक इलाज है तो भरती नहीं कर जब हालात बिगणने लगे तो दूसरे को दिखाने के लिए अस्पिताल में भरती कराया और उपचार के दौरान में घाके मृत्यों हो गए दोनों आरोपियों को प्रकरण में विदिवत गिरफतार कर मान्य नयाले के समक्षे पेश करते हुए नयाई खिरासत में जिल फे दिनांग 25-22 को एमेच हस्पताल से मृतिका मेघा चौधरी की तहरीर प्राप्त हुई थी वाइजनिंग केस से जो थाना बेलबाग में मर क्रमान 5 अबलिक 22 धारह 174 शेयर पिशी की काईमेकर जांच में लिया गया था जो जांच दौरान पाया गया की मृतिका मेघा जिवारिक बिवात चल रहा था है उसी बात को लेकर आरूपी कौसिक चौधरी जो मृतिका का पती है वो योजना बद तरीके से 13-5-22 को बर्गी डेम के जंगल में ले जाकर किट नासक दवाई गन्ने की जूस के साथ पिलाया था जिसकी वज़े से इलाज दौरान मृत्त प्रोहित चौधरी था जो जेल में है अभी 302 काइम किया गया है 302-328 के तैट काइमी की गई है आरूपी कौसिक चौधरी और उसके पिता शुख देव चौधरी के खिलाब ऐसे ही खबरों में बने रहने के लिए हमारे चानल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें